बात रायपुर की, जहां राजधानी में दूसरे दिन बुलडोजर चला। अवैध निर्माण पर प्रशासन ने बुलडोजर चलाया है। जब्बार नाला वी I P तिराहे के पास अवैध दुकानों को जमींदोज कर दिया गया। मौके पर बड़ी संख्या में पुलिस बल तैनात है। सभी जोन में तोड़फोड़ के लिए विशेष दस्ता बनाया गया है। तो लगातार कार्रवाई की जा रही है। जिस तरह से बी जे पी को बहुमत मिला, इसके बाद बुलडोजर की कार्रवाई शुरू हो चुकी है और ध्वस्त की जा रही है बहुत सारी ऐसी चीजें हैं। तो बुलडोजर की कार्रवाई शुरू हो चुकी है। तो जब्बार नाले के पास वी I P तिराहे में इस तरह से अवैध निर्माण किया गया था। अवैध दुकानें संचालित हो रही थी, ऐसी गुमटियां थी पचास से ज्यादा जिन्हें ध्वस्त कर दिया गया है। ये कार्रवाई निगम के द्वारा की जा रही है। बुलडोजर की इस कार्रवाई होने के बाद हालांकि मामला भी गर्म हो चुका है। तो चौपाटी संचालक ये आरोप भी लगा रहे हैं कि कार्रवाई जानबूझकर की जा रही है। सालेम स्कूल के पास कल आपको याद होगा निगम अमले ने भी इस तरह से कार्रवाई की थी। पचास से अधिक गुमटियों को पुलिस के सामने ही निगम ने ध्वस्त कर दिया था। तो असामाजिक तत्वों का जमावड़ा ये कहा जाता है निगम के द्वारा कि यहाँ लगा रहता है और इस वजह से इस तरह की कार्रवाइयां की जा रही हैं। और जिस तरह से कल सालेम स्कूल के सामने कार्रवाई की गई थी, ये कहा गया था कि असामाजिक तत्व यहाँ बैठते हैं, लड़के यहाँ बैठते हैं, छात्राएं जो यहाँ पढ़ने आती हैं, उनका ये आरोप था कि उनके साथ इस तरह से छेड़खानी भी की जाती है, जिसके बाद निगम के अफसरों ने इस तरह की कार्रवाई की थी और अब दूसरे दिन भी आज कार्रवाई जारी है। स्वप्निल गौरखेड़े ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं। स्वप्निल, अभी की वो ताजा तरीन तस्वीरें भी दिखाएगा कि किस तरह का माहौल बन गया, क्योंकि लगातार कार्रवाइयां हो रही हैं। एक तरफ निगम ये कह रहा है कि असामाजिक तत्वों का जमावड़ा लगा होता है, इस वजह से हम इस तरह से कार्रवाई कर रहे हैं।
जी बिल्कुल श्वेता, मैं सीधा वो दृश्य दिखाऊंगा कि नगर निगम की जो कार्रवाई चल रही है और जो अवैध अतिक्रमण को ढहाया जा रहा है, सीधा तस्वीरों में देख सकते हैं। ये विधानसभा जाने वाली रोड पर जब्बार नाला के पास जो है अवैध कब्जा करके यहाँ पर दुकानें बनाई गई थी और इस पे आज सुबह आठ बजे से नगर निगम का जो दस्ता है वो कार्रवाई कर रहा है और तीनों जो दुकानें हैं उसको यहाँ पर ढहा दिया गया है। दो बुलडोजर यहाँ पर लगाए गए हैं और बताया ये जा रहा है कि ये जो यहाँ पर किसी व्यक्ति ने अवैध कब्जा करके यहाँ पर दुकानें तान दी थी और ये जमीन जो है वो सरकारी जमीन है और उस पर अवैध कब्जा किया गया था। तो यहाँ पर देख सकते हैं नगर नगर निगम के दस्ते सुबह आठ बजे से ये कार्रवाई कर रहे हैं। दो बुलडोजर यहाँ पर लगाए गए हैं और यहाँ पर भारी संख्या में पुलिस बल को भी तैनात यहाँ पर कर दिया गया, क्योंकि जिस तरीके से कल मोतीबाग चौक और साइंस कॉलेज के पास जो चौपाटियां हैं उसको ढहाई गई थी और यहाँ पर जो, जो कार्रवाई हो रही थी उसका विरोध भी किया जा रहा था। तो उसके मद्देनजर जहां जहां पर कार्रवाई की जा रही है वहां वहां पर जो है अतिरिक्त सुरक्षा बल भी लगाया लगाया गया ताकि किसी विरोध होने पर माहौल को शांत किया जा सके। तो अभी फिलहाल छत्तीसगढ़ में भाजपा को जिस तरीके से पूर्ण बहुमत मिला है और सरकार का गठन होना बाकी है, लेकिन उसके पहले जो प्रशासन की मुस्तैदी है वो यहाँ पर साफ देखने को मिल रही है।
हम्म
और इस तरीके से पूरे जो रायपुर नगर निगम के आठ जोन आते हैं और आठ जोन में जो है अलग अलग दस्ता बनाए गए और जहां जहां पर अवैध कब्जा करके जो दुकानें बनाई गई हैं उसको ढहाने का काम जो है।
तो बिल्कुल अवैध ये इस तरह से कब्जा किया, ये भी समझना चाहेंगे स्वप्निल, ये कहा जा रहा है उनकी तरफ से, चौपाटी संचालकों की तरफ से कि जानबूझकर कार्रवाई की जा रही है। क्या पहले कोई नोटिस नहीं दिया, तुरंत आया बुलडोजर और चला दिया गया?
जी देखिए, कल जिस तरीके से कार्रवाई जो है मोतीबाग चौक पे हुई इसका विरोध जो है देखने को मिला था, लेकिन मोतीबाग चौक की अगर बात करें तो वहां पर जो स्कूली छात्र छात्राएं हैं उन्होंने जो है चौपाटी जो चल रही थी उसका विरोध किया था। शिक्षकों ने भी जो है विरोध आपत्ति जताई थी कि वहां पर जो है असामाजिक तत्वों का जो अड्डा बन गया था और जो छात्राएं हैं उनको छेड़खानी का सामना उनको करना पड़ता था।
हम्म
तो इस तरीके की शिकायत काफी लंबे समय से की जा रही थी, लेकिन नगर निगम का अमला कोई कार्रवाई नहीं कर रहा था। लेकिन अब जिस तरीके से यहाँ पर सरकार अब बदल चुकी है और भाजपा के सरकार यहाँ पर अब आना है और भाजपा के जो नेता हैं वो लगातार ये कहते आ रहे हैं कि जहां जहां पर जो है अनैतिक काम हो रहे हैं उस पर जो है प्रशासन का डंडा चलने चलेगा। तो उसी के पहले जो है नगर निगम का जो दस्ता है वो सक्रिय हो चुका है और जहां जहां पर शिकायतें नगर निगम को पहले मिली थी और उस पर कार्रवाई नहीं होती, अब उन जगहों पर जो है।
हम्म तो बिल्कुल जहां कार्रवाई शिकायत मिली थी, कार्रवाई नहीं हो रही थी और अब कार्रवाई शुरू हो चुकी है। कल से वो शुरू हो चुकी है कार्रवाई और आज दूसरा दिन है। नजर बनाए रखिए। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी। तो निगम के अफसर एक तरफ कह रहे हैं कि चौपाटी के पास अवैध शराब की पीने या सामाजिक तत्वों का जमावड़ा लगा होता था, इस वजह से शिकायत कई बार मिल रही थी कि बच्चियां यहां से गुजरती हैं और उन्हें इस तरह की परेशानियां हो रही थी कि छेड़खानी कई बार यहां पर असामाजिक तत्व कर रहे थे और इस वजह से अवैध चौपाटी के खिलाफ कार्रवाई हुई है। तो दूसरी तरफ आपको बता दें कि आज भी ये बुलडोजर की कार्रवाई जारी है।